अगर आपकी स्किन भी बहुत ज़्यादा डल हो गई है, चेहरे पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, चेहरे पर बहुत ज़्यादा पिंपल एकने के निशान हो गए हैं या फिर पिंपल हो गए हैं, स्किन पर बहुत ज़्यादा दाने निकल आए हैं, स्किन पर झाइयाँ हैं, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा सन टेनिंग सनबर्न हो गया है, तो आज मैं आपको संतरे के छिलके से किस तरह से इन सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं वो मैं इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। क्योंकि संतरे के छिलके में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो हमारी स्किन से पिगमेंटेशन, झाइयाँ, काले दाग धब्बे, निशान को दूर करते हैं, चेहरे पर चमक लाता है, ग्लो लाता है। तो संतरे के छिलके को पहले अच्छे से वॉश कर लेना है, धो लेना है, इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। तो संतरे के छिलके को पहले अच्छे से धोने के बाद में आपको इसको अच्छे से वॉश करने के बाद में एक कोई जार में ऐड कर लेना है। तो फ्रेश संतरे के छिलके लेना है। इसके बाद में इसमें आपको ऐड करना है।
santre ke chilke के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं क्योंकि ये हमारी स्किन से पिंपल एकने को तो दूर करते हैं, साथ ही साथ ये हमारी स्किन से झाइयाँ, काले दाग धब्बे और black heads, white heads, skin यदि बहुत ज़्यादा लूज हो गई है, लटक गई है, समय से पहले फाइन लाइंस, रिंकल दिखने लगे हैं, तो ये हमारी स्किन को टाइट बनाता है, यंग बनाता है, समय से पहले स्किन पर झाइयाँ झुर्रियों को नहीं आने देता है। इसमें साइट्रिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड किया है रोज़ वाटर, गुलाब जल डाबर का। इसके बाद में आपको इसमें ऐड कर लेना है मुल्तानी मिट्टी पाउडर। मुल्तानी मिट्टी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है और ये हमारी स्किन को टाइट बनाती है, स्किन से झुर्रियों को भी दूर करती है। और रोज़ वाटर हमारी स्किन से रेडनेस को दूर करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है और बहुत ही ज़्यादा हमारी स्किन पर ग्लो लाता है, स्किन को क्लींजिंग करने का भी वर्क करता है। अच्छे से आपको ये ऐड करना है इंग्रेडिएंट। इसके बाद में इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, पीस लेना है, इस तरह से पेस्ट बना लेना है अच्छे से मिक्स करके। और आपको बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा लगता है तो आपको इसमें कच्चा दूध मिला सकते हैं या फिर आप रोज़ वाटर और ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से ग्राइंड कर लिया है मैंने, आप देख सकते हैं। इसी तरह से आपको स्मूथली इसमें पीस लेना है। इसके बाद में आपको इसमें ऐड कर लेना है अम्बा हल्दी। अम्बा हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है क्योंकि अम्बा हल्दी हमारी स्किन को निखारती है, त्वचा से पिगमेंटेशन को दूर करती है, झाइयों को दूर करती है। ये एंटीबायोटिक गुणों से भरपूर होती है।
और ये हमारी स्किन पर ग्लो लाती है, चमक लाती है। स्किन पर यदि किसी भी तरह की आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो जाती है, सन टेनिंग हो जाती है स्किन पर, तो उसको दूर करती है। किचन की हल्दी आपको ऐड नहीं करना है। यदि आपके पास में अम्बा हल्दी या फिर कस्तूरी हल्दी है तो आप ऐड कर लें, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि अम्बा हल्दी और कस्तूरी हल्दी, वाइल्ड टर्मरिक और अम्बा हल्दी हमारी स्किन के लिए है, बेनिफिशियल होती है। और यह ख़ास बात यह है कि ये हमारे फेस के लिए ही बनी है। तो अच्छे से आपको इसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद में फेस पर आपको अप्लाई करने से पहले अपने फेस को पहले अच्छे से क्लीन कर लेना है, वॉश कर लेना है फेस को। फेस एकदम साफ होना चाहिए, हमारा फेस एकदम क्लीन होना चाहिए। इसके बाद में आपको इसको पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई करना है। आप देखेंगे ये आपकी स्किन पर ग्लो लाएगा। यदि आप इसका यूज़ डेली भी करते हैं तो आपकी स्किन से पिगमेंटेशन दूर होंगे, झाइयाँ दूर होंगी, ये आपकी स्किन पर निखार लाएगा। हमारी स्किन जैसी भी हो लेकिन वो हेल्दी होना चाहिए और क्लीन होना चाहिए, किसी भी तरह का पिगमेंटेशन फेस पर नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हमें स्किन केयर ज़रूर करना चाहिए। ऐसा नहीं होता है कि हम कोई चीज़ लगाकर बहुत ज़्यादा गोरे हो जाते हैं, लेकिन ये पिगमेंटेशन को दूर करेगा, स्किन से जो भी झाइयाँ हो जाती हैं उनको दूर करेगा, चेहरे पर ग्लो लाएगा, हमारी स्किन को एक से दो शेड टोन फेयर कर देता है स्किन पर। यदि आप इसका रोज़ यूज़ करते हैं, रोज़ इसका अप्लाई करते हैं, तभी आपको रिज़ल्ट मिलेगा। ऐसा नहीं है कि एक बार लगाने से आपकी स्किन एकदम क्लीन हो जाएगी। ये हमारी स्किन पर इंस्टेंट ग्लो ला देता है, फेस को साफ कर देता है। यदि आप पिगमेंटेशन को दूर करना चाहते हैं तो आपको इसको डेली यूज़ करना पड़ेगा, तभी आपको रिज़ल्ट मिलेगा। और यदि आप अपने फेस पर ग्लो लाना चाहते हैं तो आप इसको वीक में दो से तीन बार ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि ये हमारी स्किन को साफ़ कर देता है। स्किन के जो पोर्स होते हैं उनमें जमा मेल गंदगी को रिमूव करता है, स्किन से दाग धब्बों को दूर करता है, त्वचा को दाग धब्बों से बचाता है। ये हमारी स्किन से ब्लैक हेड्स हो जाते हैं ना, जिनकी नोज़ के आसपास बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स हो जाते हैं, जो देखने में बहुत ज़्यादा गंदे लगते हैं और ये मतलब बहुत ही ज़्यादा बेकार लगते हैं और ये बहुत आसानी से नहीं निकलते हैं ब्लैक हेड्स। तो आपको स्किन केयर ज़रूर करना चाहिए। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली रहती है उनको बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो आपको इससे अपने फेस पर अप्लाई करने के बाद में अच्छे से मसाज करना है। जिस तरह से मैं मसाज कर रही हूँ, मसाज करने से हमारी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे हमारे फेस पर ग्लो आता है, चमक आती है।
स्किन पर जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है तो हमारी स्किन बहुत अच्छे से ग्लो करती है और स्किन यंग होती है, टाइट होती है, फाइन लाइंस रिंकल दूर होते हैं, समय से पहले झुर्रियाँ नहीं आती हैं चेहरे पर यदि आप मसाज करते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप पार्लर जाकर महंगा महंगा fesial कराएं, नेचुरल चीज़ों का भी आप यूज़ कर सकते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल। वैसे ही अभी विंटर चल रहा है तो फ्रेश santre ke chilke आपको बहुत ही सस्ते और आसानी से मिल जाएंगे, तो आप ज़रूर इसको खाते होंगे ऑरेंज को। तो इसके जो छिलके होते हैं उन्हें फेंक देते होंगे, तो आपको इसको फेंकना नहीं है। आप चाहें तो इसको धूप में सुखाकर इसका पाउडर बनाकर भी स्टोर करके रख सकते हैं एयरटाइट कंटेनर में, ये ख़राब नहीं होता है, अच्छे से आप इसको पीस कर रख सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, कम से कम पाँच से दस मिनट तक अच्छे से मसाज कर लेना है फेस पर। इसके बाद में एक लेयर फिर से आपको अपने फेस पर इसकी लगा लेना है। अच्छे से लगाने के बाद में आपको फिर इसको दस से बीस मिनट तक के लिए ऐसे ही लगाकर सूखने के लिए छोड़ देना है। जब ये अच्छे से सूख जाए तब आपको क्या करना है, फिर से अपने फेस को गीला करना है, फिर से आपको मसाज करनी है। कम से कम पाँच मिनट तक फिर से मसाज कर लें। इसके बाद में आपको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। ये आपकी स्किन से जो भी मेल होगा उसको दूर करके स्किन को एकदम सॉफ्ट और क्लीन बना देगा। नीचे से ऊपर की ओर मसाज करना है। इसके बाद में नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लेना है, धो लेना है। तो आप देख सकते हैं फेस को वॉश करने के बाद में फेस एकदम क्लीन हो जाएगा, स्किन से जो भी मेल है वो दूर हो जाएगा, स्किन ग्लो करने लगेगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आप देख सकते हैं मेरा फेस एकदम क्लीन हो गया। ये आपके फेस से जो भी मेल डर्ट है उसको रिमूव कर देगा, फेस पर इंस्टेंट ग्लो ला देता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Video full watch करने के लिए थैंक यू.